Hey guys, welcome to thestudman and आज हम बात करने वाले हैं कि how to be a well groomed Indian man. So without any further ado let get started. So दोस्तों, पहला पॉइंट ये है कि take care of your skin. अगर आप लोग अपनी स्किन पे फेस वॉश नहीं करते या फिर मॉइस्चराइजर नहीं लगाते, या फिर अगर आप लोग धूप में जाते तभी आप लोग अपनी स्किन पे सनस्क्रीन नहीं लगाते, तो आपको ये ज़रूर से करना चाहिए गाइस। अगर आपको ऐसा लगता है कि ये बहुत वियर्ड थिंग है या फिर वियर्ड चीज़ है, गाइस ऐसा कुछ नहीं होता। हीरोज़, मॉडल सब लोग सनस्क्रीन लगाते हैं, मॉइस्चराइज़र लगाते हैं सन में जाने से पहले, एंड अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़र रखने के लिए मॉइस्चराइज़र भी लगाते। तो आपको अपनी स्किन की केयर करनी चाहिए। डेली दिन में 2 बार फेस वॉश करना चाहिए अच्छे फेस वॉश की मदद से। सो दोस्तों, सेकंड पॉइंट है कि आपको डेली नहाना है, डेली 2 बार ब्रश करना है दिन में। बहुत सारे जन ठंडी में ये करते हैं कि वो लोग नहाते नहीं है, उन्हें नहाने में कंटाला आता है। तो गाइस आपको ऐसा कुछ नहीं करना चाहिए, आपको नहा लेना चाहिए। अगर आप ठंडे पानी से नहीं नहा सकते हो सर्दियों में, तो आप गर्म पानी करके तो ऑब्वियसली नहा सकते हो। सो दोस्तों, थर्ड पॉइंट ये है कि वर्कआउट, आपको दिन में वर्कआउट करना चाहिए, डेली वर्कआउट करना चाहिए। आपको अपने रूटीन में वर्कआउट को ऐड कर देना चाहिए, जिससे आपकी बॉडी एकदम फिजिकली बहुत ही स्ट्रांग रहेगी एंड आप मेंटली भी एकदम अच्छा फील करोगे, जिससे आपको एकदम कॉन्फिडेंस मिलेगा एंड आप कुछ भी काम कर रहे होगे उसमें आप सक्सेसफुल बन पाओगे। दोस्तों, आप अगर जिम में नहीं जाते हो तो आपको बेसिकली सिंपल योगा भी कर सकते हो and simple workout like running या फिर स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज भी कर सकते हो आप लोग। सो दोस्तों, अब बात करते हैं फोर्थ पॉइंट के बारे में, जो है शेविंग। सो दोस्तों, बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि उन्हें शेविंग करने की आदत नहीं होती या फिर शेविंग करने में उन्हें कंटाला आता है, वो लेज़ी रहता है, तो वो शेविंग नहीं करते। दोस्तों, शेविंग आपके फेस पे बहुत ही ज़्यादा प्रभाव करता है, बहुत ही ज़्यादा अफेक्ट करता है आपके लुकिंग में। आप अगर शेविंग नहीं करोगे तो गाइज आपके जो कोई कोई बाल ज़्यादा बड़े होंगे, कोई कोई का ग्रोथ कम हुआ होगा, तो उससे आप एकदम प्रॉपर ग्रूम्ड इन man नहीं दिख पाते हो। तो आपको क्या करना चाहिए कि प्रॉपरली शेव करना चाहिए। आप पे जो अच्छी शेविंग लगती है, आप अपने शेविंग को, आप अपनी बियर्ड को अच्छे से केयर भी कर सकते हो बेड ऑयल की मदद से। सो आपको ये ज़रूर से याद रखना है कि आपको प्रॉपर टाइम पे शेव कर लेना चाहिए।
सो दोस्तों फिफ्थ पॉइंट है अवॉइड बैड ब्रीथिंग स्मेल। आपको क्या करना चाहिए कि जब भी आप लोग बाहर जा रहे हो या फिर किसी पर्सन से पहली बार मिलने जा रहे हो तो आपको अपने साथ मिंट रख लेनी चाहिए या फिर च्युइंगम्स रख लेनी चाहिए। कोई भी 1-2 रुपए में मिल जाती है, हैप्पीडेंट या फिर कोई भी च्युइंगम। तो गाइज अगर आप लोग किसी से मिलने जा रहे हो उसके आधे घंटे पहले या फिर थोड़े मिनटों पहले भी अगर आप लोग च्युइंगम खा लेते हो तो आपकी बैड ब्रीथिंग स्मेल 100% अच्छी हो जाती है। तो अगर आप किसी को पहली बार मिलने जा रहे हो तो आपको ये ज़रूर से करना चाहिए, अपनी बैड ब्रीथिंग स्मेल को ज़रूर से क्योर करना चाहिए, क्योंकि guys first impression is last impression. नाम है सिक्स्थ टिप का नाम है कि get rid of uni eyebrow. Uni eyebrow means जो हमारे दो आईब्रोज होते हैं उनके बीच में अगर आपको बाल आ जाते हैं, अगर आपके आईब्रोज ऐसे टच हो जाते हैं पूरा, तो आपको कोई भी मेकअप की दुकान में ट्वीज़र मिल जाएगा, वो ट्वीज़र लेके आप लोग यहाँ के अनवांटेड हेयर्स निकाल सकते हो एंड एकदम अट्रैक्टिव दिख सकते हो एंड एकदम कॉन्फिडेंस फील करो। गाइज आपको पता है कि जब भी आपकी मम्मी कहीं बाहर जाने वाली होती है या कहीं घूमने जाने वाले होते हो तो उसके पहले आपकी मम्मी आईब्रो करवाती है। मीन्स गाइज अगर आप लोग आईब्रो करवाते हो तो सही में एकदम अट्रैक्टिव दिखते हो। जैसे मीन्स अगर आप यहाँ के अनवांटेड हेयर्स निकालोगे ना तो उससे आपका आईब्रो जैसा एक शेप हो जाएगा एंड आप लोग सच में एकदम अट्रैक्टिव दिखने वाले हो। तो आपको ये ज़रूर से करना है, एक ट्वीज़र ले लेना है गाइस, बहुत महंगा नहीं पड़ेगा, 10 से 15 रुपये में मिल जाएगा आपको एंड आपको उससे अपने अनवांटेड हेयर्स को निकाल देना है। सो दोस्तों सिक्स टिप का नाम है don't wear unfit cloth. Means या फिर आयरन नहीं किए हुए क्लोथ, या फिर मीन्स जो रहते हैं ना उसमें आपके कपड़ों में सिलवटें पड़ी हुई है या फिर आपके कपड़े एकदम लूज है, तो आपको ऐसे कपड़े नहीं पहनने चाहिए गाइस। आपको क्या करना चाहिए, आपको थोड़ा सा खर्चा करके उस अगर आपका कोई शर्ट लूज है तो आपको उससे थोड़ा अपने साइज का फिट करवा लेना है टेलर के पास जाके। गाइस बहुत खर्चा नहीं होता, थोड़ा ही होता है। तो अगर आप थोड़ा सा भी करवा लोगे वो खर्चा तो उससे क्या होगा कि वो कपड़ा आपके शरीर पे एकदम सूट होगा एंड उससे आप लोग एकदम अट्रैक्टिव दिखोगे। तो मेरे भाइयों अगर आपको ऐसा ही प्रॉब्लम फेस होती है, आप लूज़ कपड़े आपको मिलते हैं हर बार, तो आपको उसे थोड़ा फिट करवा लेना चाहिए। बहुत सारे लोग ये काम करते हैं कि वो अपने कपड़ों को रोज़ आयरन नहीं करते, तो आपको आयरन करने चाहिए। अगर आप लोग ऑफिस में जाते हैं या फिर कॉलेज में जाते हैं तो आपको अच्छी पर्सनालिटी बनानी होती है, सबके सामने ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखना पड़ता है, दिखना चाहिए भी। तो आपको ये चीज़ें करनी चाहिए जो मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। सो दोस्तों एट्थ टिप का नाम है clean your hand Clean your hands and legs means आपको अपने नाखून एंड पैरों के नाखून हमेशा क्लीन रखने चाहिए, उनमें कोई भी कचरा नहीं होना चाहिए एंड वो हमेशा अच्छे से ट्रिम्ड होने चाहिए। आपको हफ्ते में एक बार अपने नाखूनों को ट्रिम करना चाहिए, क्लीन करना चाहिए, जिससे आपकी फर्स्ट इंप्रेशन सबसे अच्छी होती है। अगर आप लोग कहीं इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं या फिर कोई पर्सन से फर्स्ट बार मिलने जा रहे हैं, जो मैंने पहले भी बोला था, मीन्स जो बैड ब्रीथिंग स्मेल वाला पॉइंट था उसमें मैंने यही बोला था कि अगर आप लोग कोई फर्स्ट इंप्रेशन के लिए आपको ये सबसे ज़्यादा काम में आने वाला है। तो first impression is last impression, remember guys. So भाइयों, नाइन्थ टिप का नाम है change your hair style every 6 month. After every 6 month आपको 6 महीनों के बाद अपनी हेयर स्टाइल को चेंज करवाना चाहिए, जिससे क्या होता है कि आप लोग सही में एकदम अट्रैक्टिव दिखते हो। क्योंकि गाइज आप लोगों को एक ही हेयर स्टाइल में सालों से देख देख कर लोग भी एकदम तंग आ जाते हैं कि यार ये तो ऐसा ही दिखता है और वैसा ही दिखने वाला है। अगर वो हर बार वही कट करवाते हो आप लोग, तो आपको 6 मंथ में तो एक बार हेयर स्टाइल चेंज करवानी चाहिए। अगर आप लोगों ने हेयर स्टाइल्स के वीडियो नहीं देखे तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप लोग वहाँ से जाके देख सकते हो कि आपकी 2019 की टॉप 10 ट्रेंडिंग हेयर स्टाइल्स कौन सी है जो आप लोग अपने फेस पे करवा सकते हो एंड इंडिया में सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव दिख सकते हो। सो भाई लोग जाके देख लो वो वीडियो, अगर अभी तक आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा तो। सो अब बात करते हैं 10th point के बारे में, last but not the least, जो है स्टैंड अप स्ट्रेट। मीन्स आपका पोस्चर हमेशा सीधा होना चाहिए। दोस्तों आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा कि जो बॉडी बिल्डर्स रहते हैं वो ऐसे चलते हैं एंड ऐसे ही रहते हैं हमेशा, क्योंकि गाइज उनका पोस्चर सीधा रहता है क्योंकि वो जिम करते हैं। अगर आप लोग जिम नहीं करते तो भी अगर आप लोग स्ट्रेट खड़े रहते हो तो आप लोग फुल कॉन्फिडेंस में दिखने वाले हो एंड सामने वाले को आप लोग अपने और आकर्षित कर सकते हो, खुद को बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हो। तो आपका पोस्चर हमेशा सीधा रखो, एकदम स्ट्रेट रखो, अपने सीने को जितना हो सके उतना बाहर लाओ। मीन्स 56 इंच की छाती आपको लानी चाहिए बाहर, ऐसा कुछ नहीं है गाइस, आपको सिर्फ स्ट्रेट रहना है, स्ट्रेट, जिससे आप एकदम कॉन्फिडेंस में आओगे एंड कॉन्फिडेंस में खुद को ला पाओगे। तो यही था आज के इस वीडियो में। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please do like, share and subscribe my channel. So दोस्तों अगर आप लोगों ने अभी तक हमारी चैनल का बेल आइकन नहीं दबाया तो दबा लीजिए एंड ऑल पे क्लिक कर देना, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल जाएंगे। So thanks for watching my video, bye bye guys, जय हिंद।